नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनएफएल की तरफ से एक नई रिक्रूटमेंट आई है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये एक जो है अंडरटेकिंग कंपनी है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से ये जो चलती है कंपनी और उसी की तरफ से ये रिक्रूटमेंट आई है। अगर बात करें एनएफएल की तो नेशनल फर्टिलाइज़र लिमिटेड की तरफ से ये वैकेंसी है। पूरी जानकारी आपको दी जाएगी इस वैकेंसी के रिगार्डिंग। और ये जो कंपनी है वह उत्तर प्रदेश में अभी स्थित है, ठीक है। तो पूरी जानकारी आप लोग ले लीजिए। और जॉब लोकेशन भी आपकी जो है वह एनएफएल की तरफ से जो होगी वह आपका उत्तर प्रदेश में ही होगा, लेकिन ये जो है वह केंद्र सरकार के अंदर ये जो कंपनी है वो आती है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे इस जो है वैकेंसी के लिए वो कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं जिनके पास टेंथ की डिग्री है, ट्वेल्थ की डिग्री है, या जिन्होंने जो है यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखा है, या जिनके पास इंजीनियरिंग की डिग्री है, या आईटीआई की डिग्री है, या आपके पास जो है डिप्लोमा की डिग्री है, वो सभी कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर बात करें इस वैकेंसी के लिए आपको सैलरी यहाँ पे देख सकते हैं तेईस हज़ार से लेके जो है यहाँ पे आपको छप्पन हज़ार पाँच सौ तक दी जाएगी। और भी सारी डिटेल है जो कि मैं आपको बात करने वाला हूँ इसी वैकेंसी के रिगार्डिंग इसी वीडियो में। तो बस आगे बढ़ेंगे, उससे पहले मैं आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करने वाला हूँ, अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट करते हो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि आप सभी के लिए इसी तरह की खबर लेके आते रहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, देते हैं सभी जानकारी। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं ये इसकी Official notification है जो कि एनएफएल की तरफ से नेशनल जो आपका फर्टिलाइज़र लिमिटेड कंपनी है उसकी तरफ से ये वैकेंसी है। डिस्ट्रिक्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है आपका गौतम बुद्ध नगर आपका उत्तर प्रदेश है, जहाँ पे ये कंपनी स्थित है, ऑफिस इसकी है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं बता दूँ ये जो नोटिफिकेशन है वह रिलीज़ की गई थी आपका बीस दस को, ठीक है, और मैं आज ये वीडियो के जरिए आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे जो है नॉन एग्जीक्यूटिव ये जो है वो वैकेंसीज हैं और आप लोग डिटेल में देखिएगा इसे। ये आपको दो सेक्टर में डिवाइड करके बताई गई है, टेबल वाइज आपको मैं बताऊंगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है यहाँ पे पोस्ट और लेवल आपको पता चलेगा, उसके सैलरी होगी, नंबर ऑफ पोस्ट होगा, कैटेगरी वाइज यहाँ पे जो है आपका पोस्ट दिया गया है, तो आप लोग खुद से यहाँ पे कैटेगरी वाइज देखते चलिएगा, क्योंकि अगर इतना डिटेल में अगर आपको मैं बताऊंगा तो क्या होगा, वीडियो लेंदी हो जाएगा। इसलिए सबसे पहले बात करेंगे junior engineering assistant grade second के लिए जो प्रोडक्शन लाइन की है। पे स्केल आपकी तेईस हज़ार से स्टार्ट होगी और छप्पन हज़ार पाँच सौ तक आपकी सैलरी होगी। चालीस पोस्ट इसके लिए दिए गए हैं junior engineering assistant grade second की, ठीक है। तो इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए जो भी है सैलरी आपकी सेम मिलेगी, तीन पोस्ट है। उसके बाद इसी तरह की एक और पोस्ट है इलेक्ट्रिकल लाइन के लिए ग्रेड के लिए, ठीक है, तो उसमें भी सैलरी आपकी सेम है, पाँच पोस्ट है। उसके बाद अटेंडेंट ग्रेड फर्स्ट की अगर इलेक्ट्रिकल की बात की जाए तो इसमें भी आपका जो है वह देख सकते हैं नौ पोस्ट दिया गया है, इसमें सैलरी आपकी इक्कीस हज़ार पाँच सौ से बावन हज़ार तक देखने को मिलेगी। लोकल अटेंडेंट की बात करें तो इसमें आपका ग्रेड थर्ड की है और इक्कीस हज़ार पाँच सौ से बावन हज़ार तक सैलरी दी जाएगी, पाँच पोस्ट इसमें दिए गए हैं।
अब यहाँ पे भटिंडा यूनिट की अगर बात कर ले तो यहाँ पे भी आपकी जो है उसी तरह की सभी जो है पोस्ट देखने को मिलेंगे, सैलरी भी सेम होगी। बस आप लोग देख सकते हैं प्रोडक्शन लाइन की जो जूनियर इंजीनियरिंग की पोस्ट है उसमें छब्बीस पोस्ट है। जूनियर इंजीनियरिंग जो आपका इंस्ट्रूमेंटेशन की है उसकी भी यहाँ पे छः पोस्ट है। सैलरी सबकी सेम मिलेगी इसमें, सेम उसी तरह जिसे मैंने आपको ऊपर बताया। जूनियर इंजीनियरिंग के लिए भी आपकी जो है वह सेम जो है यहाँ पे सैलरी होने वाली है, एक पोस्ट है। लोकल अटेंडेंट का यहाँ पे जो है मैं बता दूँ तेईस हज़ार से लेके जो है छप्पन हज़ार पाँच सौ तक सैलरी होगी, एक ही पोस्ट है। लोकल अटेंडेंट का छः पोस्ट इसमें दिया गया है, ये भटिंडा यूनिट के लिए। और अटेंडेंट ग्रेड जो दिया गया है मैकेनिकल फिटर के लिए इसमें तीन पोस्ट है। अटेंडेंट ग्रेड इलेक्ट्रीशियन के लिए आपकी छः पोस्ट इसमें दी गई है। अब विजयपुर जो है यहाँ पे यूनिट जो है उसके लिए भी आपकी सेम यहाँ पे सारा कुछ बताया गया है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा और सभी को आप लोग अच्छे से चेक कर पाओगे क्योंकि थोड़ी ज़्यादा यहाँ पे दिया गया। और एक और सबसे महत्वपूर्ण जो पोस्ट है इसमें मार्केटिंग डिवीज़न के लिए, तो उसमें आपकी मार्केटिंग जो आपका रिप्रेजेंटेटिव होंगे उन कैंडिडेट ये आवेदन कर पाएंगे। सैलरी चौबीस हज़ार से सड़सठ हज़ार तक आपकी मिलने वाली है, पंद्रह पोस्ट होंगे। ठीक है, अब मैंने तो आपको ये सारे डिटेल बता दिए। अब यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एज की बात रही तो एज का कैलकुलेशन आप लोगों का तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस से किया जाएगा। एज सभी कैंडिडेटों का अठारह से लेके जो है तीस वर्ष तक का रखा गया, जो जनरल होंगे। अगर आप ओबीसी और एस सी एस टी से बिलोंग करते होंगे तो आपको यहाँ पे जो है पाँच साल और तीन साल की छूट मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं junior engineering assistant grade second की, जो प्रोडक्शन लाइन की है उनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जिन्होंने रेगुलर बेस पे बीएससी कर रखा है, ठीक है, ग्रेजुएशन की डिग्री अगर उनके पास होगा विथ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से, तो ही कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। इसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए जनरल वालों के लिए, ओबीसी वालों के लिए, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। अगर आप पैंतालीस परसेंट के साथ एस सी एस टी से कैंडिडेट है तो आवेदन कर पाएंगे। अगर आपके पास जो है वह बीएससी की डिग्री नहीं है, अगर आपके पास रेगुलर में अगर केमिकल इंजीनियरिंग में तीन साल का डिप्लोमा है तो भी आप आवेदन कर सकते हो junior engineering assistant grade second के लिए। जो इंस्ट्रूमेंटेशन की है उसमें भी आपका यहाँ पे डिप्लोमा मांगा गया है रिलेटेड ट्रेड से, जिनमें आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है इलेक्ट्रीशियन, इंस्ट्रूमेंटेशन, कॉन्ट्रैक्ट, इंडस्ट्रियल, इसी तरह की और भी सारी है, जैसे कि आप यहाँ पे जो है इस बॉक्स में देख सकते हैं। आप वीडियो पॉज करके भी आप देख सकते हो। Junior engineering assistant grade second electrician के लिए है, इलेक्ट्रिकल के लिए जो है उसमें भी आपका रिलेटेड ट्रेड से जो है वह तीन साल का डिप्लोमा मांगा गया है। अटेंडेंट ग्रेड फर्स्ट के लिए जो इलेक्ट्रिकल के लिए है उसमें मैट्रिक मांगा गया है, प्लस आपका आईटीआई डिग्री होना चाहिए तो आप आवेदन कर पाओगे। अटेंडेंट ग्रेड वन में मैकेनिकल फिटर की बात करें तो इसमें भी मैट्रिकुलेशन आईटीआई की डिग्री मांगी गई है। और लोकल अटेंडेंट की बात करें तो आपकी भी इसमें जो है वह मैट्रिक मांगा गया है और साथ में आईटीआई की डिग्री रिलेटेड ट्रेड से होना चाहिए। और इसमें रिलेटेड ट्रेड नहीं दिया गया, इसमें सिर्फ दिया गया डीजल ट्रेड से होना चाहिए तो आप आवेदन कर पाओगे। लोकल अटेंडेंट इसमें भी आपकी तीन साल का जो है वह मैकेनिकल इंजीनियरिंग के साथ अगर आपने जो है तीन साल का जो यहाँ पे अगर डिग्री प्राप्त कर रखा है डिप्लोमा का तो आप आवेदन कर पाओगे। अगर आप मार्केटिंग रिपोर्टर के लिए आवेदन करना चाहते हो तो आप यहाँ पे रेगुलर बेस पे जो है अगर आपने बीएससी कर रखा है तो आप आवेदन कर पाओगे। अंदर जो है इसे जो आपका बीएससी डिग्री है वो एग्रीकल्चर से होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने ये बता दिया आपको। इसके लिए आप लोग का जो है यहाँ पे Fee Payment होगा वो दो सौ रुपया जो है वह होगा, ठीक है। और प्लस बैंक चार्जेस जो होंगे वो आपको देना पड़ेगा। तो बैंक चार्ज तो नहीं हमें ख्याल से लगने वाला है, लेकिन आप लोग चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पे वो सभी कैंडिडेट को लगने वाला है, क्योंकि मैंने बताया आपको अलग अलग यूनिट में दिया गया है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और यहाँ से आप लोग चेकआउट कर पाइएगा। जो भी मेल कैंडिडेट हैं, फीमेल हैं या जो एस सी एस टी हैं, उन सबको यहाँ पे दो सौ रुपया Fee Payment करना होगा। तो यहाँ तक तो मैंने आपको जानकारी बता दी है। अब दोस्तों आप लोग इसे आवेदन कैसे करोगे, तो आप लोग को पता होगा कि 21 अक्टूबर 2021 से ये फॉर्म चालू हुई है और 10 नवंबर 2021 तक आप शाम को जो है पाँच बजकर तीस मिनट तक इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर पाओगे। अब सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर ले दोस्तों, सबसे पहले आप लोग अगर सब कुछ फिल फिल करते होंगे तो आप लोग का यहाँ पे आवेदन करना होगा जो कि ऑनलाइन मोड से। उसके बाद आप लोग का यहाँ पे एग्ज़ाम होगा जो कि आपको एग्ज़ाम देना होगा। और ये जो एग्ज़ाम आपका जो है यहाँ पे देख सकते हैं जो लिखित परीक्षा होगी, और इसके लिए आप लोग का ऑनलाइन एग्जामिनेशन यहाँ पे लिया जाएगा, जो कि ऑनलाइन एग्ज़ाम जो है आपके जो भी सेंटर चूज़ करेंगे उसी पे आप लोग का होगा। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और पूरी डिटेल यहाँ पे भी आपको मिल जाएगी, तो आप देख सकते हैं आपका एग्ज़ाम सेंटर होगा जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़, दिल्ली, एनसीआर, भोपाल, हैदराबाद, मुंबई, चेन्नई, जयपुर, अहमदाबाद, भुवनेश्वर, रांची, बेंगलुरु, कोची, जो आपका अमरावती है जो आंध्र प्रदेश में होती है, गुवाहाटी, कोलकाता, पटना, ग्वालियर, रायपुर एंड लखनऊ, इन तमाम जो है जगहों पे आपका एग्ज़ाम सिटी होगा। तो आप जहाँ से भी देना चाहें दे सकते हैं। दो घंटे का समय मिलेगा, 120 मिनट जो कि आपका पूरा होगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो वन फिफ्टी होगा, यानी डेढ़ मार्क्स, डेढ़ सौ मार्क्स के यहाँ पे एग्ज़ाम होंगे। और सभी एक प्रश्नों के लिए आपको एक एक मार्क्स दिए जाएंगे। और जो है यहाँ पे दिया गया out of hundred question would be for six four course. तो ये सारे डिटेल जान लीजिएगा आप लोग। और आप लोग का यहाँ पे छः सब्जेक्ट होगा, जो कि आपका जनरल इंग्लिश, जनरल जो आपका यहाँ पे दिया गया इंग्लिश, उसके जो है quantitative aptitude, reasoning, general knowledge और जनरल अवेयरनेस, ये सभी क्वेश्चन होंगे। डिटेल में देखिएगा वो सभी जो है आप लोग का यहाँ पे जो भी डिटेल होगा, हाँ, इंपॉर्टेंट लिंक हो गए, वो सभी डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया, जहाँ से आप लोग चेकआउट कर पाओगे। अगर दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो, अगर थोड़ा भी ये हेल्पफुल लगा हो तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। और हाँ दोस्तों, अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं या आप वीडियो देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते तो जल्दी से कीजिए, क्योंकि आप लोग इस सपोर्ट से ही आगे चैनल बढ़ने वाली है। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।